ओम स्री गने सायनम दोश्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक सुवागत हैं दोश्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 फरवरी रविवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और सुवास्त की महत्पपूर्न जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अं में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें सा समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण समाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके वे काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदा आजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यतित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे अधिक निखार आज आएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा प्रंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से किसी परिशानी से आज आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उपयोग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के समक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अथवा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तों अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्विबाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्ति उत्पन हो सकती हैं भैतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अन्होनी होनी जैसी आसंका होने का आज भैर रहेगा अपने श्वयबाव पर नियंत रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण व रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साती सात दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भैनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदुन्दी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परिसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंते कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा र संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड़त आएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जान गर के सभी सदस्यें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे, बहारी संबंदों से सावधान रहें, इनसे मान हानी होनी की भी संभाव ना है, परिवार के व्यक्ति आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे, क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें शुकद और मधूर हो जाएगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय में प्रोडेक्शन संबंदित कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पे प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओडर भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी शेवारत व्यक्तियों के ऊपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्णे अकेले ना ले बलकि टीम वर्क बना कर काम करें इससे वैवस्ता उत्तम बनी र प्रित्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर पैणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वैवसाइक परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहे अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंद्रित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना है वैवसाइक गति विदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ति से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और और संबंदित सभ नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सेयम रखें वेवेस्तित दिन्चरिया रखने की आज आवश शक्ता है स्वास्थ मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदीश निर्वत रहोने के बाद किशी गरीब ऐसाहाय रोगी या फिर किन नरो की साहिता किशी भी रूप में आशिरवाद आपको प्राप्त होगा और भगवान शुर्यदेव आपके समस्त कार्यों को पूर्ण करेंगे और आपके जीवन में जो भी परेशाने चल लही हैं समस्त परेशानी होकांत करेंगे और आपके जीवन में सदेव खुसियां खुसिया होंगी या दोस्तो आप इस प्रकार किसी की सहत अवश्य करें, आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा, दोस्तो भगवान शुरेदेव का असरवाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै शुरेदेव अवश्य लिखें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, झाला झाला झालाआए, ँटरेदेव लगवान जै टोस्तो भूलें लिए्वान याझ्ट।